नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पराग टेलर चैनल पर। देखिए दोस्तों, ये मैंने जो पिछला वीडियो आपको बनाकर बताया ना, जैसे पाँच इंच, छः इंच और सात इंच गले के लिए, तो उसकी मैंने आपको ड्राइंग भी करके बताई है, मैं आपको अभी बता देता हूँ। तो इस चार्ट को आप पाँच छः सात पर यूज करेंगे और आज जो मैं आपको चार्ट बताने वाला हूँ उसको आप आठ नौ दस ग्यारह बारह गले तक यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो इतना डीप गले के लिए आपको चार्ट मिलेगा। और देखिए, कई लोगों का मुझे कमेंट आ रहा था कि सर फ्रंट का गला भी इसी के हिसाब से कटेगा क्या? फ्रंट का गला भी इसी के हिसाब से कटेगा। और देखिए, फ्रंट में हम क्या करते हैं, जब कटोरी को कटिंग करते हैं या प्रिंसेस कट कटिंग करते हैं तो उसको लगभग अपन लोग कितना आधा इंच बाहर कर देते हैं, यानी आप समझ गए ना, इतना। तो जब ये आधा इंच यहाँ से बाहर होगा तो ये गला भी इतनी दूर आ जाता है। ठीक है, तो इसी प्रकार से उसकी भी कटिंग होती है, फ्रंट की भी, और गला फ्रंट में भी इतना ही रहता है, बस आधा पौन इंच जो अपन आगे मार्जिन बढ़ाते हैं वो बढ़ा लेना है और कटिंग आप भी कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए मैं आपको क्या बता रहा हूँ वो बात पे आप ध्यान दीजिए। जैसे हमने छः सात पाँच के लिए ये चार्ट आपको बता दिया, इस चार्ट को हटा देते हैं एक साइड में। अब देखिए, ये जो पाँच छः सात वाला गला था ना, उसका शोल्डर यहाँ से आया और ड्राइंग कहाँ से गई, यहाँ से। अगर इसको अपन इतना छोटा काट देंगे, अगर आपने ये जो मेरी आठ नौ दस गले वाली ड्राइंग है इसके हिसाब से कभी पाँच छः सात गला काट दिया तो आपका शोल्डर में टाइट हो जाएगा और ब्लाउज़ पूरा बिगड़ जाएगा। पाँच छः सात तक का जो गले का मेरा वीडियो है उसकी लिंक मैं आई बटन में डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और कमेंट्स बॉक्स के वहाँ पर इसका जो लिंक रहेगा पिन करा हुआ रहेगा, आप कमेंट्स बॉक्स पर से भी डायरेक्ट इस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, जो मेरा पहले वाला है जिसे पाँच छः सात वाला। आज मैं आपको जो गला बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ आठ नौ दस ग्यारह। ठीक है, इनकी ड्राइंग कैसे जाती है यहाँ पर, और ये जो पाँच छः सात तक की ड्राइंग कहाँ जाती है, बाहर की तरफ। जैसे ये बाहर तरफ जाती है शोल्डर बाहर चले जाता है और ये ड्राइंग अलग हो जाती है। ठीक है, तो आप आज जो चार्ट देखने वाले हैं, अब देखिए ये जैसे मैंने कहा आपको कि इसको ऐसे यूज़ कर लेना है, मैंने जो चार्ट बताया है उसके हिसाब से। अब इसको यूज क्यों नहीं करना है, अगर ये गला हमारा जैसे ये पाँच छः सात है, अगर ये आठ आ गया, जैसे यहाँ आठ है, यहाँ नौ है, ठीक है, यहाँ पर दस है, यहाँ पर ग्यारह है, तो ये जो मेजरमेंट है ना पूरा हो जाएगा फेल और आपका जो टोटल ब्लाउज़ है ना वो बिगड़ जाएगा।
ठीक है, आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, तभी इस चार्ट को यूज़ करना है। अब सबसे पहले क्या है, जैसे आठ नौ दस ग्यारह गला आएगा तो हमको यहाँ पर कितना करना है, दो इंच। गले की चौड़ाई कितनी रहेगी यहाँ पर, दो इंच। लंबाई सेम रहेगी है ना ब्लाउज़ की। अब यहाँ से देखिए ये मेरा आ गया ग्यारह इंच गला। ठीक है, तो ग्यारह इंच पर नीचे गला कितना चौड़ा होएगा, लगभग हम रखेंगे इसको सवा तीन, तीन भी रख सकते हैं, सवा तीन भी रख सकते हैं ना। और यहाँ से ऐसे मिलाएंगे हम लोग इस ड्राइंग को यहाँ पर, ये देखिए ऐसे। ठीक है, ये लाल वाली ड्राइंग आपको दिख गई है। इसी प्रकार से हमको ये मिलाना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर दे देंगे गला हमारा गोलाई इस प्रकार। ठीक है, ये गले को गोलाई देकर मैं इसको थोड़ा सा गहरा कर देता हूँ ताकि आपको बिल्कुल आराम से ये मार्किंग समझ में आ जाए। अब क्या करेंगे इसको, जैसे हमने इसको कोई डाउन आउन दिया था क्या, नहीं दिया था, लेकिन इसको करना है हमको डाउन, यानी कितना करना है, आधा इंच। ठीक है, ये इस तरफ डाउन कर दिया आधा इंच। अब इसका जो शोल्डर रहेगा ना, ये भी बत्तीस साइज है, तो बत्तीस साइज में इसका शोल्डर कितना रखना है हमको, बत्तीस साइज में इसका शोल्डर रहेगा पौने दस इंच, यानी साढ़े नौ और एक पॉइंट यहाँ पर। ठीक है, अब इसकी ड्राइंग हम यहाँ से ऐसे सीधे उतार देंगे। देखिए यहाँ पर इस तरफ बड़ा ध्यान से देखिएगा कि क्यों यूज़ करना है और क्यों यूज नहीं करना है। देखिए बत्तीस साइज का इसका जो armhole रहेगा ये रहेगा पाँच इंच। जैसे हमने पिछले बड़े छोटे गले में कितना रखा था, साढ़े पाँच, लेकिन जैसे ही गला डीप होगा तो हम इसको रखेंगे पाँच इंच पर। ठीक है, यहाँ पर ऐसे। ठीक, अब ये चेस्ट कितना है, बत्तीस। ठीक है, यहाँ पर दो इंच लूजिंग दी थी हमने जो गला छोटा था तब। अब ये लूजिंग यहाँ से कर देंगे हम गायब, और बल्कि ये जो है ना थर्टी टू, इसके बजाय हम जैसा आठ आ रहा है तो बैक को हम रखेंगे सिर्फ साढ़े सात इंच। कहाँ पर, जैसे यहाँ पर देखिए ये मैंने रखा साढ़े सात इंच इस जगह पर। ठीक है, अब मैंने आपको कहा है कि ब्रेक लगाना पड़ता है, तो यहाँ से देखेंगे हम ऐसे आठ इंच हमारा आ गया है। आठ इंच से जो ब्रेक हमारा रहेगा, जैसे आठ है ना हमारा फ्रंट, जैसे आठ चेस्ट आ रहा है वन फोर में, तो यहाँ रखा और ये देखिए इस पर।
तो यहाँ से रहेगा, ये जो बड़ी वाली कटिंग कटेगी ना आठ नौ दस ग्यारह, तो इसका यहाँ से बैक कटेगा, लगभग कितना अंदर आ जाएगा, यहाँ से एक इंच अंदर आ जाएगा, यानी कुल में चार इंच कम हो जाएगा ये, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना है। और इसकी ड्राइंग देखिए कैसे बनती है। अब इसकी ड्राइंग हम बनाएंगे, यहाँ से कमर उसकी उतनी ही रहेगी और ये जाएगा ऐसे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए इस प्रकार से हमने मार्जिन दे दी। अब आपको दिख रहा होगा कि जो पहले वाले की मार्जिन अलग जा रही है और दूसरे वाले की मार्जिन अलग जा रही है, इसीलिए से मैंने आपसे कहा है कि इसको अलग अलग ड्राइंग देना पड़ती है। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ पर कितना आप बढ़ाया था आगे आधा इंच, तो इसको कितना बढ़ाएंगे, मात्र पाव इंच, ठीक है। पाव इंच बढ़ाकर ऐसे निशान लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है, पूरा चेंज हो गया। अब इस जो ड्राइंग है ना, इसको हम कैसे करेंगे, यहाँ से जो ये निशान है ना हमारा यहाँ पर का, इससे हमको कितना देना है, एक इंच। ये देखिए यहाँ पर एक इंच रखा मैंने और इस ड्राइंग को अपन यहाँ पर मिला देंगे, ऐसे मिला दिया मैंने, ठीक है। ये जा रही हमारी ड्राइंग यहाँ से। देखिए ध्यान से देखिए, जो पूरा गणित है ना आपको एक्स्ट्रा में समझ में आएगा और इससे आपका ब्लाउज़ कभी भी बिगड़ नहीं पाएगा। अब इसको नापते हैं हम यहाँ पर से ऐसे, देखिए डेढ़ हेम्बर दूर से जहाँ से हमारी सिलाई का दबाव आएगा ऐसे, ये देखिए कितना जा रहा है, ये पंद्रह इंच और एक पॉइंट, ठीक है, पंद्रह इंच एक पॉइंट। हमको आर्म होल कितना चाहिए, पंद्रह इंच चाहिए बत्तीस चेस्ट का, ठीक है। तो इस हिसाब से बिल्कुल हमारा ये बैग है ना परफेक्ट आ जाएगा। लेकिन देखिए कितना चेंज किया गया है इसके अंदर, ये शोल्डर भी कम हो गया है, ये शोल्डर इतनी दूर था, आर्म होल आधा इंच कम किया गया है, यहाँ पर इसे एक इंच कम किया है, फिर भी हमारा पंद्रह इंच का शोल्डर आ रहा है। क्यों आ रहा है मालूम है? ये जो दूर था तो यहाँ पर गया था, ये जो पास आया तो ये अंदर आ गया। इस हिसाब से अगर कटिंग करेंगे ना आप, तो आपका ना तो शोल्डर उतरेगा कभी, ना ही आपके ब्लाउज में कभी भी झोल आएंगे। देखिए यहाँ पर से ये निशान और ये जो एक निशान है ना हमारा ये वाला, ये यहाँ पर है, ठीक है। अब ये दोनों निशान अपने आ गए। अब आपको समझना है, जैसे यहाँ पर से आपने रखा दस इंच, तो दस इंच गले की ये ड्राइंग आ गई आपकी। इस जो कटिंग में कहीं परिवर्तन नहीं करना, लेकिन गले में देखिए परिवर्तन हो जाएगा। फिर ये आपका नौ इंच का गला, तो आपने यहाँ से ड्राइंग कर ली, ये देखिए आपका आठ इंच का गला आ गया तो आपने यहाँ से ड्राइंग कर ली, ठीक है। लेकिन जैसे ही आपका गला बना छः सात आठ यानी यहाँ से, तो फिर आपकी ड्राइंग कहाँ जाएगी, इस जगह पर, यानी ऐसे बाहर। फिर ये वाली ड्राइंग कहाँ जाएगी, ऐसे बाहर। समझ रहे ना आप। आज वाला जो चार्ट है ये आठ नौ दस ग्यारह गले तक यूज़ होगा, बारह गला भी होगा तो भी ये काम में आ जाएगा। तो देखिए इसका जैसे अट्ठाईस साइज है, अट्ठाईस साइज का शोल्डर रहेगा साढ़े नौ इंच यानी नाइन पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। और इसका जो armhole रहेगा ना, armhole की लंबाई ये रहेगी फोर पॉइंट सेवन फाइव और दो इंच इसके गले की चौड़ाई रहेगी और तेरह इंच इसका armhole आएगा गोलाई में, ठीक है। इतना आ सकता है। ये जो armhole है ना थोड़ा कम या ज़्यादा हो सकता है, आधा इंच का फ़र्क इसमें आ जाता है। नाइन्टी परसेंट तो ये बिल्कुल परफेक्ट बैठ जाता है, ठीक है। तो आधा इंच अगर आपका कम या ज़्यादा हो तो उसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए तीस इंच अगर आपका चेस्ट है तो साढ़े नौ इंच आएगा इसका shoulder nine point five zero और चार इंच और सेवन फाइव आएगा इसका armhole की लंबाई। ये लंबाई armhole की दोनों की सेम होगी, ज़्यादा बड़ी छोटी नहीं रहती है इतनी साइज में। और दो इंच का गला इसका चौड़ा रहेगा। बत्तीस अगर साइज रहेगी थर्टी टू साइज, तो ये जो गला है ना थोड़ा आप चौड़ा भी कर सकते हैं, अगर आप चाहो तो सवा दो इंच गला इसका रख सकते हैं, ठीक है। और चौंतीस साइज में भी इसका गला जो चौड़ा रहेगा ना ये सवा दो ही रहेगा, ज़्यादा गला चौड़ा नहीं रहेगा, ठीक है। अब क्या है, जैसे बड़ी साइज आ जाती है, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको बता दिया कि ये जो गला है यहाँ तक रखना है आपको दो इंच, ठीक है। लेकिन ये कितनी साइज तक रखना है, ये बत्तीस तक रखना है ना। अगर अपना साइज बढ़ जाता है तो इस गले को आप चौड़ा भी कर सकते हैं, और अगर आपका शोल्डर उतरता है चौड़ा होने से तो आप दो इंच पे भी रख सकते हैं, ठीक है ना। तो देखिए छत्तीस साइज में शोल्डर रहेगा दस, armhole रहेगा सवा पाँच इंच और गले की चौड़ाई रहेगी सवा दो और armhole की गोलाई इसकी आएगी लगभग साढ़े पंद्रह इंच। थर्टी एट में दस दस इंच और टू फाइव यानी सवा दस इंच रहेगा शोल्डर और फाइव पॉइंट फाइव जीरो रहेगा इसका armhole की लंबाई और टू पॉइंट फाइव जीरो रहेगी इसकी गले की चौड़ाई। ये चालीस इंच चेस्ट पर है, ठीक है। और बयालीस इंच चेस्ट पर कितना रहेगा, दस इंच और फाइव जीरो यानी साढ़े दस इंच इसका रहेगा शोल्डर और armhole की लंबाई रहेगी छः इंच, ठीक है। इसी प्रकार से आप इस चार्ट का यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों देखिए, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलता हूँ। Thanks for watching.